बेनाद योगी जबादी योगी ने अपना ग्यान प्रसारत किया, वो 112 तरीके, उनके जो साथ शिश्य थे, सब्तरिशी, उन्होंने इस ग्यान को 16 तरीकों से 7 हिस्सों में बाटा, तो उनमें से हर एक ने परम ग्यान को प्राप्त करने के 16 तरीके सीखे, योगे कथाओं में कहा गया है कि उन्हें इसे सीखने में 84 साल लगे, इन 84 सालों में आदी योगी उनके लिए सिर्फ एक शिक्षक ही नहीं रहे, धीरे धीरे वो उनके लिए सब कुछ बन गए, जब सब्तरिश्यों ने इन 16 तरीकों को आत्मसाथ कर लिया, तब आदी योगी ने उनसे कहा, अ बात बस इतनी है कि गुरू चाहते हैं कि वो एक समर्पन की भावना के साथ जाएं, कुछ बहुत कीमती भेट करके जाएं, क्योंकि समर्पन की अवस्था में ही एक इनसान अपने चरम पर होता है, तो आदी योगी शिव ने गुरू दक्षिणा मांगी, ये सातों भोचक क रह गए, उन्हें क्या अर्पित करें, उनके पास ऐसा क्या है, जिसे वो आदी योगी को भेट कर सकें, अगस्ति मुनी ने कहा, मेरे पास सोला रत्न है, सबसे कीमती रत्न, ये सोला रत्न जो मैंने आप से प्राक्त किये हैं, मैं आपको अर्पित करता हूँ, उन्होंने 84 स साल की कठोर साधना के बाद इसे हासिल किया था, और अभी की पल में, जब उन्होंने गुरु दक्षिना मांगी, उन्होंने उसे उनके चर्णों में अर्पित कर दिया, और रिक्त होकर खड़े रहे, बिलकुल शून्या, आदी योगी ने कहा, जाने का समय हो गया है, वो दात वहां से चल पड़े, और ये उनकी शिक्षा का सबसे मुख्य पहलू था, चूंकि वो रिक्त होकर निकले, वो उनके जैसे बन गए, शिव का अर्थ है, वो जो नहीं है, वो भी वो बन गए, जो नहीं है, चूंकि वो ऐसे बन गए, इसलिए उन सातों में से हर एक के म अध्यम से सभी 112 तरीकों को अभिव्यक्ति मिली, वो चीजें जो वो कभी भी नहीं समझ सकते थे, वो चीजें जिसके लिए उनमें कोई क्षमता नहीं थी, वो चीजें जिसके लिए उनके पास जरूरी बुद्धी नहीं थी, वो सब उनका एक हिस्सा बन गए, क्योंकि उ उन्होंने उसे अर्पित कर दिया, जिसे उन्होंने हासल किया था, जो उनके जीवन का सबसे कीमती पहलू था, उन्होंने उसे आदी योगी को वापस कर दिया, और खाली हाथ निकल पड़े.